Punjabistan यूट्यूब चैनल देखने वाले सभी दोस्तों को नमस्कार। दोस्तों, आज हम Geopolitics Part-8 आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। पिछले पार्ट में आपने पढ़ा कि 2012 में मनमोहन सिंह ने आरोप लगाया कि Tamil Nadu Kudankulam nuclear power plant area में जो स्थानीय लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं उनके पीछे अमेरिकन एजेंसीज हैं और वो राजनीतिक अस्थिरता फैलाना चाहते हैं। उसी दौरान दिल्ली में भी अन्ना हजारे के नेतृत्व में एक पूरी टीम राजनीतिक अस्थिरता पैदा कर रही थी। उनके पीछे भी मनमोहन सिंह व यूपी सरकार के दो मंत्रियों ने अमेरिका को जिम्मेदार ठहराया। अब थोड़ा था फ्लैशबैक में जाते हैं। ऐसा क्या हुआ कि मनमोहन सिंह, जो खुद अमेरिकन लॉबी के नज़दीकी समझे जाते थे, उनको अस्थिर करने के लिए अमेरिकन एजेंसी पीछे लग चुकी थी। जबकि यूपीए वन के दौरान इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील समझौते हेतु 2006 मार्च महीने में जॉर्ज बुश दिल्ली आते हैं और तभी वे इंडिया व अमेरिका के बीच न्यूक्लियर डील की बात शुरू करते हैं। 2008 आते आते जब यह डील अपने फाइनल स्टेज पर थी, तभी सहयोगी लेफ्ट पार्टियों ने हंगामा शुरू कर दिया था और समर्थन वापसी की धमकी दी दी, दे दी थी। लेफ्ट को अमेरिका के साथ हुए इस न्यूक्लियर डील से ऐतराज था, तो वहीं दूसरी तरफ पीएम इन वेटिंग आडवाणी जी का भी विरोध था। लेकिन मनमोहन सिंह अड़े रहे कि डील तो होगी। उधर अमेरिका से जॉर्ज बुश के ऑफिस से भी प्रेशर था कि देख लो डील करना है तो, नहीं तो जो आने वाला राष्ट्रपति होगा हो सकता है वो डील ना करे। अतः मनमोहन सिंह के लिए करो या मरो की स्थिति थी। और अंत में मनमोहन सिंह ने लेफ्ट पार्टीज को कह दिया कि ले आओ अविश्वास प्रस्ताव, संसद में देखेंगे। जुलाई 2008 में संसद में अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग हुई। कुछ लोग एब्सेंट रहे और कुछ क्रॉस वोटिंग हुई। जैसे तैसे मनमोहन सिंह की सरकार बच गई। उसी दिन संसद में कैश फॉर वोट का हंगामा शुरू हुआ। भाजपा के तीन सांसद नोट लहराते हुए आगे आए कि हमको अमर सिंह व अहमद पटेल ने रिश्वत देने की कोशिश की है।
कुल मिलाकर न्यूक्लियर डील का रास्ता साफ हो गया था। मनमोहन सिंह बैलेंस बनाए हुए थे, वो अमेरिका की गुड बुक में भी थे और रशियन से Congress की पुरानी दोस्ती थी, अतः उनका कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ था। लेकिन अमेरिका की सियासत बदलने जा रही थी। चुनावों का टाइम था, नवंबर 2008 में नए राष्ट्रपति को पद संभालना था। अब समय चल रहा था अगस्त 2008, लेकिन यहाँ से Geopolitics के समीकरण बदलने शुरू हो चुके थे। कुछ अमेरिकन एजेंसीज व मीडिया रिपोर्ट्स यह प्रचार करने लगी थी कि इस डील में जो फ्यूल है उसकी सप्लाई रेगुलर देना उनका यानी अमेरिका का राजनीतिक वादा है, कोई लीगल वादा नहीं है। नए प्रेसिडेंट इस डील का भविष्य तय करेंगे, ऐसी कुछ खबरें चल रही थी। इतिहास इस चीजों का गवाह है, ये चीजें गूगल करके देखी जा सकती हैं। अफवाह, आरोप प्रत्यारोप का खेल शुरू हो गया था। अमेरिकन एजेंसी 2008 आते आते तक खुल के चंद्रगुप्त के पक्ष में आ चुकी थी, क्योंकि वहां जॉर्ज बुश के भी जाने का टाइम आ गया था। नए राष्ट्रपति बराक ओबामा नवंबर 2008 में बन चुके थे। जाहिर है मनमोहन सिंह के पास सिर्फ अगस्त व सितंबर थे। जॉर्ज बुश ने कहा कि इस डील को यूएस Congress से पास करवाना पड़ेगा। 11 सितंबर 2008 को जॉर्ज बुश ने यह डील यूएसए Congress के पास मंजूरी के लिए भेजी। 19 सितंबर 2008 को यूएस Congress ने वही राग फिर से लापा कि फ्यूल सप्लाई कोई लीगल वायदा नहीं है, सिर्फ पॉलिटिकल कमिटमेंट है। तभी उन्होंने उन्हीं दिनों 15 से 26 सितंबर के बीच अमेरिका के कई बड़े बैंक ध्वस्त हो जाते हैं। लेहमन ब्रदर्स, वाशिंगटन म्यूचुअल, इन सब की वजह से अमेरिकन इकोनॉमी में अफरा तफरी का माहौल बन जाता है। 26 सितंबर 2008 मनमोहन सिंह दौड़े दौड़े अमेरिका पहुंचते हैं, बुश से मिले, लेकिन डील नहीं हुई क्योंकि यूएस Congress ने मंजूरी नहीं दी। 27 सितंबर 2008 अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में वोटिंग हुई, इस बिल को पास कर दिया गया। 1 अक्टूबर 2008 अमेरिकी सीनेट से भी यह बिल पास हो गया। 4 अक्टूबर 2008 यूएस की स्टेट सेक्रेटरी दिल्ली आ जाती है डील के लिए, लेकिन फिर एक लफड़ा फंस जाता है कि प्रेसिडेंट बुश को इसके लिए कानून बनाने के लिए बिल बनाकर पास करना होगा।
4 अक्टूबर 2008 व्हाइट हाउस ने घोषणा की कुछ बेसिक फॉर्मेलिटीज के बाद 8 अक्टूबर को इस विषय में बिल बन जाएगा। 10 अक्टूबर 2008 तत्कालीन विदेश मंत्री प्रणब मुखर्जी वॉशिंगटन जाते हैं और अमेरिकन विदेश मंत्री की मौजूदगी में यह India US nuclear deal final हो जाती है। 4 नवंबर 2008 को बराक ओबामा राष्ट्रपति बन जाते हैं, लेकिन इसके बाद से यह मामला ठंडे बस्ते में चला जाता है। फाइनली चंद्रगुप्त व ट्रंप मिलकर इस डील को ठंडे बस्ते से निकालकर अस्तित्व में ले आते हैं जून 2017 में। एक तरह से जैसे तैसे मनमोहन सिंह की कूटनीति कहिए, इतने सब फंचर लगने के बावजूद वो डील कर पाए, लेकिन जैसा अभी तक पिछले दो महीनों में नजर आ रहा था वो साफ बता रहा था कि अमेरिका ने दूसरा विकल्प चुन लिया था। Appco का ऑफिस गांधीनगर में उन दिनों स्टार्ट हो चुका था। अमेरिकन्स को अपना हित साधने के लिए इंडिया में एक मजबूत सरकार चाहिए थी ताकि फिर से कोई लेफ्ट पार्टियों जैसा हंगामा ना करे, स्मूथ काम चाहिए था। ओबामा अब आ चुके थे तो वही इंडिया में अब लोकसभा चुनाव सर पर था। सबकी निगाहें पाँच महीने बाद हो रहे लोकसभा चुनावों पर थी। सब भविष्य यह बताता है 2000 के नतीजे क्या आते हैं। 2009 के नतीजों में Congress कुछ और एक्स्ट्रा सीट लेकर आई तो उसकी निर्भरता लेफ्ट जैसी पार्टियों पर कम हुई। Congress का कॉन्फिडेंस चरम उत्साह पर था। उसी टाइम भाजपा के जीवीएल नरसिम्हा राव और सुब्रमण्यम स्वामी ईवीएम में झोल है, गड़बड़ी है, ईवीएम से Congress ने चुनाव जीता है, यह सुर भाजपा की तरफ से उठने लगते हैं। और Geopolitics अब 2009 लोकसभा के बाद खुलकर फ्रंट में आ चुकी थी। समीकरण बदल चुके थे। अमेरिका में हुए बैंक दिवालियेपन के बाद वहां की इकोनॉमी बहुत हद तक रॉथचाइल्ड ने संभाली। अतः इनडायरेक्टली अमेरिकन एजेंसीज की फाइनेंशियल पावर उनके हाथ में आ चुकी थी। ओबामा ने मनमोहन सिंह को ज़्यादा लिफ्ट नहीं दी क्योंकि अमेरिकन एजेंसीज वैसा नहीं चाहती थी। और जब 2011 से यहाँ इंडिया में जगह जगह उपद्रव होने शुरू हुए, चाहे वो दिल्ली का रामलीला मैदान हो या तमिलनाडु हो, गुजरात हो, मनमोहन सिंह समझ चुके थे कि गेम पलट चुका है। तभी उन्होंने मार्च 2012 में खुलकर आरोप लगाया कि तमिलनाडु न्यूक्लियर पावर प्लांट इलाके में हो रही गड़बड़ अमेरिकन के इशारे पर है। लेकिन Congress ने अभी भी हार नहीं मानी थी। उनके पास तुरुप का वो इक्का था जिसकी बुनियाद पर 2009 में चुनाव जीतने का आरोप उनके ऊपर भाजपा लगा रही थी।
वो अपनी मौज सत्ता के मद अहंकार में पढ़कर मस्त थे कि जीत तो हमारी ही होगी। लेकिन उधर चंद्रगुप्त खेमे की तैयारियां युद्ध स्तर पर थी। Congress सोचती रही कि हमने अलादीन का चिराग छिपा रखा है, हमारे काम आएगा, लेकिन वो उस चिराग की रक्षा नहीं कर पाए। चंद्रगुप्त की टीम वो चिराग ले उड़ी। उसके बाद जो नतीजा आया वो इतिहास बन चुका था। इस अलादीन के चिराग वाला पार्ट आगे किसी कड़ी में जरूर बताया जाएगा। इस पार्ट में दो अलग-अलग घटनाएं हैं। पहली घटनाएं 18 दिसंबर 2016 को पुणे के सिम्बायोसिस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में एक अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार हुआ। संघ प्रचारक व भाजपा नेता राम माधव वहां विदेश नीति पर शास्त्रों को छात्रों को स्पीच दे रहे थे। उनके स्पीच की शुरुआत की कुछ लाइन मैं यहाँ हिंदी में दे रहा हूँ। पूरा स्पीच अंग्रेजी में लिखा हुआ है जो राम माधव के फेसबुक पेज पर मिल जाएगा 18 दिसंबर 2016। राम माधव कहते हैं, विदेश नीति में किसी देश का न तो कोई स्थायी दुश्मन होता है और न स्थायी दोस्त। स्थायी यदि होता है तो वह है आपका स्वार्थ। क्या है? यह कोट हेनरी किसिंगर के हवाले से उन्होंने कहा था कि वो अमेरिका के लिए यही कहा करते थे। दूसरी घटना 22 अक्टूबर 2019 को हमारे चंद्रगुप्त जी कुछ विदेशी मेहमानों के साथ होते हैं। संघ में भाजपा का एक ही नारा है, राष्ट्र सर्वोपरि है, देशभक्ति और राष्ट्रवाद का सर्टिफिकेट ये लोग हर किसी को बांटते रहते हैं। क्या आप जानते हैं यह कौन है? किसिंजर। और इन दोनों घटनाओं में क्या कॉमन है? राम माधव ने किसिंजर का नाम लिया था और एक तस्वीर में चंद्रगुप्त के साथ जो कुर्सी पर बैठे हुए बुजुर्ग नजर आ रहे हैं वो साक्षात किसिंजर ही हैं, पूर्व यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। 1971 युद्ध के दौरान इन्हीं किसिंजर महाशय ने भारतीयों को बास्टर्ड, इंदिरा गांधी को बीच तक कहा था। राष्ट्रपति निक्सन और किसिंजर ने इतनी कोशिश की थी कि 1971 की जंग इंडिया हार जाए। इनका ओपन सपोर्ट पाकिस्तान को था। तन मन धन व हथियारों के साथ यदि वक्त रहते इंडिया को रशियन मदद न मिली होती तो शायद आज इतिहास कुछ अलग होता।
इंदिरा गांधी को बिच कहा जाना चलो एक बार छोड़ भी दिया जाए, क्योंकि इनका पूरा संगठन टिका हुआ ही गांधी नेहरू के चरित्र हनन पर है। लेकिन जब पूरे देश के लोगों को कोई बास्टर्ड कहे, तब आपका राष्ट्रवाद क्यों उबाले नहीं मार रहा, क्यों आपका खून उबाले नहीं मार रहा? यह साबित करता है आपकी देशभक्ति नकली है। अगर आप राष्ट्र की बात करते हैं, राष्ट्रवादी होने का दम भरते हैं, तो किसिंजर के साथ इस तरह का दोस्ताना व्यवहार नहीं होना चाहिए। चंद्रगुप्त ने कुर्सी के लिए अमेरिकन से मदद ली, वहां तक समझ में आता है एक बार, लेकिन जो पार्टी व संगठन देश को मां कहता हो, वंदे मातरम ने बोलने के लिए मुस्लिम को गद्दार कहता हो, वो लोग यहाँ किसिंजर के साथ गलवहियां क्यों कर रहे हैं? और राम माधव छात्रों को किसका आदर्श बताकर आए थे? छात्रों को तो पता भी नहीं होगा उन्होंने किसिंजर को कोई महापुरुष समझा होगा। राम माधव का 2016 में किसिंजर को यूनिवर्सिटी स्पीच के दौरान कोट करना, चंद्रगुप्त का किसिंजर के साथ यूं दास्ताना माहौल में बैठना इस पूरी सीरीज की सार्थकता को सिद्ध करता है कि 2014 में उनकी सत्ता सिर्फ विदेशी खुफिया एजेंसियों की मदद से आई है। चंद्रगुप्त के साथ किसिंजर के अलावा जो अन्य लोग हैं वो सभी उसी गुरुकुल व चाणक्य संस्थान के स्टूडेंट हैं जहां से हमारे चंद्रगुप्त पास हुए हैं। एक तरह से गुरुकुल का रीयूनियन फोटो शूट समझ सकते हैं। यह फोटो का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। दोस्तों, यह सीरीज आपको किस तरह लगी यह आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको शेयर ज़रूर करें। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल ना भूलें और साथ में घंटी का बटन भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।